Hello good morning. सुबह के बज रहे हैं साढ़े चार और मैं यहाँ पे उठ गया हूँ, तैयार हो चुका हूँ। और ये सारा लगेज है, ये तीन बैग हैं जो कि अभी मुझे कार में रखने हैं। तो शेखावत भाई रात को पौने एक बजे आ गए थे यहाँ पे और वो बस नीचे पहुँचे हैं और कार स्टार्ट कर रहे हैं, तो उनसे भी मिलवाता हूँ। दो एक घंटे की नींद ले ली है। ब्रेड तो मैं रात को ही ले आया था, इसलिए ताकि मॉर्निंग में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, तो जल्दी से ब्रेड खा के निकलते हैं। चलो ठीक है, बाय। चलो भाई चलते हैं, शेखावत भाई की होंडा सिटी से चलते हैं। फोर फोर्टी टू हो रहे हैं मॉर्निंग के और यहाँ से स्टार्ट कर दिए जर्नी। <clears throat> अभी हमने रामनगर का जी पी एस लगाया तो इसमें दिखा रहा है दस बज के दस मिनट पे पहुँचने का टाइम दिखा रहा है, पाँच घंटे उनतीस मिनट और दो सौ बत्तीस किलोमीटर। अब देखते हैं कितने बजे पहुँचेंगे। तो भाई छः बज के चार मिनट हो रहे हैं और हम नजीबाबाद पहुँचने वाले हैं। <clears throat> अभी तक फोग नहीं मिला था हरिद्वार तक, अब इस जैसे जैसे हम आगे जा रहे हैं भाई देखो कितना फोग है यार, ज़्यादा फोग ना मिले वरना हम लेट ही हो जाएंगे। तो अभी हम जो सफ़र कर रहे हैं वो होंडा सिटी में कर रहे हैं और ये Honda City top model petrol है। और भाई इसका ना अपना एक अलग ही नेविगेशन है, ये देखो कैसे दिखा रहा है, कह रहा जाना राइट में है, कह रहा वहाँ जाओ फिर लेफ्ट में जाओ फिर राइट में जाओ। तो इसने हमें परेशान कर रखा है जब से। तो मैं गूगल का सहारा ले रहा हूँ, गूगल मैप का अपने मोबाइल में खोला हुआ है। भाई हाईवे देखो कितना बढ़िया है, मतलब कि जैसे हमने नजीबाबाद पार किया उसके बाद से ही ये चल रहा है और लगातार मुझे लग रहा है काशीपुर तक रहेगा हमारे साथ ऐसा ही। और भाई सब चीज़ के ना बाईपास बन चुके हैं, नगीना का, धामपुर का, शेरकोट का, सबके बाईपास हैं। यानी कि अब DEHRADUN से कॉर्बेट जाना इतना मुश्किल नहीं है, अब मस्त रास्ता बन चुका है। ये देखो ना क्या बेहतरीन है। लेकिन टोल आया है, एक तो हरिद्वार से पहले आता DEHRADUN निकलते ही, और एक अब आया ये मतलब धामपुर से पहले। तो भाई पता भी नहीं चला नगीना कब मेरे को बाईपास हो गया, धामपुर भी बाईपास हो गया। अब तक मैं जितनी भी बार पहले कॉर्बेट गया हूँ तो आ, हमेशा नगीना से जाना पड़ता था और वहाँ पे रेलवे स्टेशन था, वहाँ पे एक फेमस गुलाब जामुन वाला है और उसके हमेशा गुलाब जामुन रुक के गुलाब जामुन खाया करता था। आज मैं आज मैं वो वो मिस कर रहा हूँ। सूरज देवता कुछ ही मिनटों में बाहर आ जाएंगे। भाई ये अच्छी चीज़ है कि आज सनी डे है, बिल्कुल क्लियर मौसम है, जंगल में मज़ा आने वाला है। क्योंकि अगर कभी फॉरेस्ट में जाओ तो क्लियर मौसम होना चाहिए, तभी आपको गोदरेज दिखती है, तभी आपको पूरा जंगल फील होता है, जब भी जानवर बाहर आते हैं। मौसम ख़राब हो तो वो फील नहीं आता जंगल में। सुबह के साढ़े सात बज रहे हैं और हम अमनगढ़ पहुंच चुके हैं। यहाँ पे फेमस अमनगढ़ टाइगर रिजर्व है, जो कि नई सफारी, नया जोन खुला है, यूपी में आता है। यहाँ से कुछ किलोमीटर दूर ही UTTARAKHAND की बाउंड्री स्टार्ट हो रही है, फिर आ जाएगा काशीपुर। अभी अफजलगढ़ हमने क्रॉस किया, इस तरफ पीछे अफजलगढ़ था, सामने से कालागढ़ उन्नीस है और यहीं से आठ किलोमीटर दूर गेट है इसका। तो अभी तो टाइम नहीं है, अभी तो नहीं जाएंगे, नेक्स्ट टाइम देखेंगे। फिलहाल हम थोड़ा छोटा सा ब्रेक लिया है। सो ये चंडीगढ़ नंबर होंडा सिटी से हम सफ़र कर रहे हैं कॉर्बेट का आज, और अमनगढ़ पे रुके, थोड़ा चाय वगैरह पी रहे हैं। और यहाँ पे एक मिठाई की दुकान है, इन भैया से पूछते हैं कुछ। तो भाई मेन अभी भैया ने बताया, आपका नाम क्या है?
गुरप्रीत सिंह।
गुरप्रीत सिंह है यहाँ पे। तो जैसे अभी यहाँ से तो मेरे ख्याल से आठ किलोमीटर दूर होगा गेट, तो इसको हो गए मेरे ख्याल से दो महीने हो गए खुले हुए हैं ना अमनगढ़ को।
हाँ, आठ किलोमीटर दूर है गेट। हाँ हाँ, दो महीने हो गए।
तो टूरिस्ट वगैरह आ रहे हैं।
टूरिस्ट आ रहे हैं, कुछ मॉर्निंग में आते हैं, कुछ इवनिंग में आते हैं, दो टाइप के टूरिस्ट।
हाँ, मॉर्निंग और इवनिंग ही चलती है दो समय की। तो यहाँ पे टाइगर वगैरह भी दिख रहे हैं लोगों को, है ना?
टाइगर वगैरह बहुत दिख रहे हैं।
हाथी भी बहुत है ना,
हाथी तो आपको ऐसे दिख जाएंगे गेट से पार करते, क्योंकि मैंने करी है ना दो बार सफारी कर चुका हूँ।
है ना, गेट पार करते ही। अच्छा, तो कितने किलोमीटर की सफारी है, कितना घंटा? दो घंटे में हो जाती होगी,
ये होती है आपकी आठ नौ दस ग्यारह, तीन तीन घंटे, तीन साढ़े तीन घंटे, उसमें चार घंटे भी लग जाते हैं कभी कभी, जंगल का मामला।
तीन घंटे में, है ना? चलो बढ़िया है, बढ़िया है। अभी तो आज तो खैर हम ढिकाला जा रहे हैं, आज तो टाइम नहीं है, नेक्स्ट टाइम देखेंगे अमनगढ़ की, दो दोबारा से आते हैं।
हम्म बिल्कुल।
तो मेरे ख्याल से जब अमनगढ़ टाइगर रिजर्व खुल गया है तो इस वजह से होटल वगैरह भी खुलने लगे होंगे, रिजॉर्ट बन रहे हैं ना बड़े बड़े, इसकी वजह से।
होटल रिसोर्ट बनने बड़े बड़े।
चलो भैया, रोजगार मिल रहा है लोगों को और ये एरिया उठ रहा है ना। ठीक है, अगर टाइगर दिखेगा तो और भी ऊपर उठेगा।
बिल्कुल, टाइगर दिखता है उसमें छापते हैं हमारे भैया एक वाइल्ड लाइफर, वो जाते हैं फोटोग्राफी करने।
हाँ अच्छा अच्छा, मेरे ख्याल से ये उसका झिरना का और ढेला की वाले जानवर भी आते हैं इधर कॉर्बेट का, जिम कॉर्बेट वाले, हाँ वो कनेक्टेड है ना।
जिम कॉर्बेट वाले क्रॉस है।
भाई शेखावत भाई तो चाय पी रहे हैं, मैं चाय कम पीता हूँ तो गर्म पानी पी लेता हूँ, मेरा ये जुगाड़ है, गिलास लाया हुआ है। तो ठीक है भाई, मिलिए शेखावत भाई से, Shekhawat vlogs.
Hi guys,
<laughs>
सही बात। और बड़े दिनों से हम लोग प्लानिंग कर रहे थे कि कहीं किसी ट्रिप पे जाएंगे एंड फॉर्चुनेटली हमारा जो ट्रिप है वो सेट हो गया ढिकाला एंड गेरल का।
हाँ हाँ हाँ
और अभी सुभाष ने बता ही दिया कि हम लोग कहाँ खड़े हुए हैं। इधर आमगढ़, आम क्या Amangarh, sorry Amangarh tiger reserve है यहाँ पे, तो वहाँ पे खड़े हैं चाय पीने के लिए।
हाँ, अमनगढ़ अमनगढ़, हाँ हाँ हाँ, ये सामने।
तो सुभाष तो चाय पी नहीं रहा, सुभाष ने पानी निकाला है, मैं चाय पीऊँगा और फिर जैसे जैसे होता रहेगा आप लोगों को दिखाते रहेंगे।
<laughs> ठीक है,
तीन दिन अब हम लोग साथ ही हैं, तो ये
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब तीन दिन हम साथ ही हैं भाई, ग्यारह तारीख को हम वापस जाएंगे और ग्यारह तारीख को।
इसलिए
बढ़िया भाई, मतलब ये जॉब तो कर ही रहे हैं और पार्ट टाइम में थोड़ा अपना यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं, उसका तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। तो शेखावत व्लॉग्स उनको भी सब्सक्राइब करना और देखना भाई, इनके व्लॉग भी देखना, उसमें मैं भी आऊँगा। ये ये भी कवर कर रहे हैं और मैं भी कवर कर रहा हूँ साथ में।
सुभाष के ब्लॉग देखना जिन्हें हर दिन रेगुलर वाइल्ड लाइफ देखनी होती है, क्योंकि मैं तो कभी कभार डालता हूँ बट सुभाष जो है वो रेगुलर अपडेट करता है।
<laughs> हाँ नहीं, मैं तो खैर सब कुछ डालता हूँ डेली लाइफ भी, इनके में तो मैं मतलब ट्रेवल, जब ये ट्रेवल करते हैं तो वही मिलेगा।
सही बात।
चलो चलो बढ़िया है, कुछ देर यहाँ रुकते हैं, पाँच दस मिनट, फिर आगे की जर्नी कवर करते हैं।
चाय वाय
ठीक है भाई, बाय, है ना, चलो चलते हैं। हाँ अमानगढ़ आएंगे पक्का पक्का। <laughs>
गाड़ी तो खड़ी करवाओ हमारी।
तो अभी आठ पचास पे हम पहुंच जाएंगे, यहाँ से सिर्फ तीस मिनट का और रास्ता है, बाईस किलोमीटर है। काशीपुर हमने क्रॉस कर लिया, रामनगर आने वाला है। बहुत ज़्यादा नींद आ रही है मुझे तो, क्योंकि भाई रात को एक डेढ़ घंटा ही मुश्किल से सोया होगा, अभी नींद आ रही है बहुत ज़्यादा। अरे वाह, ये जंगल देखो ना कितना प्यारा लग रहा है, रोड देखो। हम रात को आते हैं ना इस रोड पे तो इधर से ना वो गीदड़ वगैरह लोमड़ी ज़्यादा दिख जाती है।
भाई ये जो रोड है ना काशीपुर से रामनगर की, ये आधे घंटे का पौन घंटे का रास्ता है, ये इतना गंदा गंदी रोड है ना, मतलब DEHRADUN से यहाँ तक हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, लेकिन यहाँ पे ये देखो कैसे टूटी पड़ी है सारी, और कई सालों से। कौन है भाई इसके नेता? शर्म करो कुछ, शर्म करो। जैसे टूरिस्ट आते हैं कॉर्बेट नेशनल पार्क में घूमने, देश दुनिया से विदेशों से, उनको ये दिखा रहे हो क्या आप? ये देखो कितने बड़े बड़े गड्ढे हैं। स्कूल की बसें जा रही हैं आगे तो वो भी ऐसे सांप की तरह जा रही हैं गड्ढे बचाती हुई, उसमें बच्चे बैठे होंगे, उनको कितनी तकलीफ हो रही होगी। उल्टो वाला आया दिल्ली नंबर, उल्टे हाथ से इधर से निकाल रहा रॉन्ग साइड, बड़ी मुश्किल से हमने तो भाई साइड कर ली। रामनगर ऑलमोस्ट पहुंच ही गए हैं और शेखावत भाई बता रहे हैं यहाँ पे ये जो इस इस पेड़ के नीचे एक बहुत बड़ा अजगर क्रॉस करता हुआ जा रहा था एक बार, जाम लगा हुआ था ना।
इस पेड़ के नीचे जैम लगा हुआ था।
एग्जैक्ट आठ पचास पे रामनगर पहुंच चुके। जो बाकी जो तीन लोग हैं मुझे मिलेंगे जो महाराष्ट्र पुलिस से आए हैं, वो रुके हुए हैं कॉर्बेट रेजिडेंस क्या रेडियंस में, कॉर्बेट रेडियंस में, तो वो ढूंढते हैं कॉर्बेट रेडियंस है कहाँ पे। पहुँच गया हूँ भाई होटल। अनवर सर मिले हैं यहाँ पे और काफ़ी अच्छा लगा, और कई सालों से इनसे बात होती है। आप सबसे पहली बार कब गए थे वहाँ पे Corbett?
Two thousand one twenty one twenty one में गया था जी।
दो हज़ार एक में, दो हज़ार इक्कीस में जब आपने मुझसे कांटेक्ट किया था, फिर मैंने गोविंद भाई का नंबर दिया था।
जी होता, आपने ही डायरेक्शन दिए थे तो मैं जिम कॉर्बेट सही ढंग से पहुंच पाया था उस।
हाँ अच्छा, तो भाई इन्होंने सारी वीडियो देखी हुई है, हल्दूपुराव की देखी हुई है और कॉर्बेट की भी, dhikala की सारी, मुंडिया पानी भी देखा हुआ है।
मुंदिया पानी भी देखा था।
<laughs> तो देखो भाई जुनून देखो, सर महाराष्ट्र पुलिस में है और देखो वहाँ से कितनी दूर, और हर साल आते हैं, बहुत अच्छा लगा।
जी जी।
तो सर भी हैं और दो दो लोग हो रहे हैं ना, दो तो तीन ये हैं और भाई दो लोग हमें, तो मज़ा आएगा। अभी थोड़ा वेट कर रहे हैं, सवा नौ बज गया, बस पंद्रह बीस मिनट में जीप आ जाएगी। तो जिस होटल में हमें ना यहाँ पर रिसेप्शन में एक फोटो लगी हुई है, तो कोई दीप रजवान है उन्होंने खींची थी इसको। भाई एक करोड़ रुपए मिले थे बी बी सी से सिर्फ इस फोटो को। देखो सब किंगफिशर, हाथी, टाइगर वगैरह। क्या बात भाई बता रहे हैं इस वाली को नहीं मिले एक करोड़ रुपए, इससे अगला शॉट है हाँ, जिसमें पूरा हवा में था, तो वो फोटो होना चाहिए, वो कहाँ पर है?
इससे अगला शॉट जो ये
कितनी प्यारी किंगफिशर है। और ये देखो कछुआ, ये देखो हाथी की फोटो, ये भी दीप रजवान जी, दीप रजवार ने खींची हुई है। वो पूरा शॉट एक करोड़ वाला ये था भाई, ये था वो, देखो बी बी सी की तरफ।
देखना बी बी सी की तरफ से।
ठीक है, तो भाई तो रामनगर शहर में है, बज के तीन मिनट हो चुकी है। हमारा जीप ड्राइवर गोली दे रहा है पिछले एक घंटे से <laughs> तो कोई बात नहीं, ऐसा होता है यहाँ पे। और भाई यहाँ पे सबसे प्यारा जो रेस्टोरेंट है वो पेट पुजारा ही है, तो देखते हैं अगर कुछ मिलता है तो। सफारी पे जा रहे हैं लोग, जीप स्टार्ट हो गई है ना, तो पे, पेट पुजारा दे रहा है खाना, और सामने भट्ट भट्ट शाकाहारी भोजनालय वो भी बंद है। तो फिलहाल हमें खाने का यहाँ पे कुछ नहीं मिल रहा है। सब बोल रहे हैं रेडी पे खा लो, रेडी पे खा लो, मैंने कहा रेडी पे तो बिल्कुल नहीं खाएंगे भाई। तो अभी शेखावत भाई कहीं से इंतजाम कर रहे हैं, शायद माइल स्टोन रिजोर्ट में फोन। तो अभी ये कुछ किसी को फ़ोन कर रहे हैं, रास्ते में पराठे में मिलेंगे, हम पिक कर लेंगे, फिर करते हैं नाश्ता। फ्रूट भी खरीद लिए हमने, सेब लिए हैं। कहाँ गए? यहाँ भी कोई नहीं है भट्ट भोजनालय में, कोई है? तो मेल हल्द्वानी आ गई, सुपर फास्ट हल्द्वानी जा रही है भाई। किसी को सौरभ जोशी के घर जाना हो तो इसमें बैठ के जा सकता है।
नहीं है, नहीं।
ये नहीं है भाई। साढ़े दस बजे से दस पैंतीस पे भैया आ गए। इनका नाम है कनु कनु कनु। हेलो भैया, कैसे हो? तो ठीक हो? <laughs> मैंने कहा बहुत वेट करा दिया। हम तीनों लोग तो बैठ गए हैं, सामान लोड कर दिया है, हम इनके पीछे पीछे चलते हैं कार में और आगे कहीं कार पार्क करेंगे।
गाड़ी कहाँ लगवाओ?
देखो सब जा रहे हैं ढिकाला, हमारे सामने भी ढिकाला वाले जा रहे हैं और फोटोग्राफर हैं, इनके कपड़ों से ही लग रहा है। और ड्राइवर ने पीछे पेट्रोल की कैन रखी हुई है क्योंकि ये भी शायद दो तीन दिन के लिए जा रहे होंगे, तो सब ड्राइवर के पास पेट्रोल की कैन रहती है क्योंकि तीन दिन सफारी अंदर ही चलती है, अंदर पेट्रोल पंप है नहीं जंगल में। और इतना घना जंगल है, यहाँ से स्टार्ट होता है पैंतालीस किलोमीटर अंदर, कोई सिग्नल नहीं है, पूरा वर्ल्ड से पूरा कट जाते हो। और अभी तो ये देखने में अच्छा लग रहा है ना, ये रात को उतना ही खतरनाक होता है। यहाँ पे इधर ही शिकार होते हैं, इधर पकड़ पकड़ के मारा है टाइगर ने, घसीट घसीट के ले गया और गायब कर दी पूरी बॉडी।
इधर ही शिकार होते हैं लोगों के, खा जाता है। हाँ,
सिर्फ किसी की उंगली मिली, किसी के कपड़े मिले, जींस मिली, जूते मिले, हाँ किसी का तो कुछ नहीं मिला।
किसी का कुछ भी नहीं मिला। ये हाँ, ये भी हुआ।
तो अभी हाईलाइट हो रखा है यहाँ पे, कम से कम बीस तीस मार चुका है एक साल के अंदर। और बहुत इतनी भयावह मौत होती है कि आप मतलब देख भी नहीं सकते उसके उसके शरीर को। Tiger is really really dangerous. तो अभी हम वहीं जा रहे हैं, तीन रात बिताएंगे और इसलिए ये सबसे डिमांडिंग डेस्टिनेशन है ढिकाला। और I am really excited, finally वो दिन आ गया है कई सालों बाद जिसमें मैं गैरो रोड ढिकाला जा रहा हूँ। तो मैं और देखो ये अमडंडा का गेट आ गया, आमडंडा गेट आ गया, बिजरानी की सफारी यहाँ से होती है और ये बिजरानी का गेस्ट हाउस है।
आम डंडा बिजरानी, ये तो बिजरानी के
तो मज़ा आ रहा है दोस्तों, शेखावत भाई भी साथ में है और बाकी तीन लोग और हैं, वो भी दो तो उनमें से दिल्ली महाराष्ट्र पुलिस से हैं, एक डी एस पी हैं और एक भाई का बिजनेस है। ये तीनों एक साथ आए हैं। तो अरे वाह क्या आवाज़ आई थी जंगल से चिड़िया की, यही तो सुनने आए हैं भाई। ये है जंगल UTTARAKHAND का, one of the most most dangerous and most beautiful and most wild forest. अभी हम धनगढ़ी जा रहे हैं, अभी ढेला, अभी ढिकुली आएगा। ढिकुली में हम कहीं किसी रिजॉर्ट में पार्क करेंगे। जो गोविंद है जिस जिसके थ्रू हमारी सफारी बुक हुई है, उसने बोला अमदंदा की पार्किंग में खड़ी कर दो, लेकिन वहाँ पे पता है खुली है, हाथी आ जाएंगे, हाँ एलिफेंट तोड़ सकते हैं, डैमेज कर सकते हैं कार को।
खुली है वो पार्किंग। एलिफेंट,
वो बोल रहा है सी सी टी वी लग रहा है, लेकिन सी सी टी वी क्या कर लेगा।
हाँ, एलिफेंट को सी सी टी वी से थोड़ी फर्क पड़ता है कोई।
<laughs> हाँ तो वहाँ खड़ी नहीं कर रहे। जो ड्राइवर है वो बोल रहा है dhangarhi gate पर खड़ी कर लो, कुछ लोग dhangarhi gate पर खड़ी करते हैं, पर वहाँ भी सेफ नहीं है, वहाँ भी एलिफेंट डैमेज कर सकते हैं, तीन दिन के लिए खड़ी रहेगी।
और वो तो एलिफेंट कॉरिडोर है वैसे भी, तो वो तो ज्यादा खतरनाक सीन है।
हाँ धनगढ़ी के पास तो बहुत एलिफेंट है।
हाँ
तो अभी हमने डिसाइड किया है कि अभी हम एक तो माइलस्टोन रिजॉर्ट है, इनकी जान पहचान है शेखावत भाई की, वहाँ पर खड़ी करेंगे। और भाई भूख लग रही है तो नाश्ते के लिए इन्होंने इंतजाम करवाया है, कोई अंकल है, है ना, कौन सा
हाँ, Dangwal uncle, one of the best parathas in Ramnagar.
मतलब कहाँ पर है, ढिकुली में?
हाँ, ढिकोली में गर्जिया से कोई आधा किलोमीटर पहले।
तो जंगल से मैं क्या उनकी दुकान?
हाँ,
अरे वाह, गर्जिया से पहले है, आधा किलोमीटर पहले ढिकुली कोई।
और पराठे खा के देखना, अगर मजा ना आ जाए तो कहना फिर।
तो इन्होंने कहा कि रामनगर में मत खाओ कुछ भी, फोन कर दिया इन्होंने, और बल्कि इनके पास नंबर भी नहीं था, यूट्यूब से निकाला इन्होंने नंबर। <laughs> फिर घर पे फोन किया, हाँ घर पे था इनका, एक्चुअली दूसरे फ़ोन में था।
नहीं, घर पे फोन किया, घर पे पड़ा था दूसरे वाले फोन।
तो अभी उनके पराठे बस पैक कराते हैं, फिर चलते हैं। अब अब मैं ये सोच रहा हूँ ये पराठे अभी खाएंगे तो फिर एक्चुअली मैं ना फॉरेस्ट की कैंटीन का बहुत बड़ा शौकीन हूँ, फिर देखते हैं मैं वहाँ पे क्या खाऊंगा।
गैरल में। गैरल में क्या खाएंगे, क्या बन रहा है कैंटीन में, वो भी देखना है। तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनने वाली है, बहुत मज़ा आने वाला है। I am really excited. अब ये नहीं पता मैं कितनी रिकॉर्डिंग कर दूं और कितनी वीडियो आए। सुबह आठ बजे आएगी, शाम को छः बजे आएगी। अगर बहुत ही ज़्यादा वीडियो होगी तो फिर थोड़ा एक दिन में तीन वीडियो भी डालनी पड़ सकती है। तो भाई अपने साथ लैपटॉप है। सबसे अच्छी बात है कि खिला हुआ दिन है, मज़ा आ रहा है भाई। और यही दिन चाहिए, यही एटमॉस्फेयर चाहिए, यही क्लाइमेट चाहिए। सर्दियां हैं, फरवरी चल रही है, लेकिन उसके बावजूद भी फरवरी वाला फील नहीं है, मार्च अप्रैल वाला फील है। और बस देखो क्या होने वाला है आज तो। काश आज गैरल में ही मिल जाए टाइगर, गैरल जाते हुए मिल जाए। फिर हम गैरल जाएंगे, खाना खाएंगे, फिर उसके बाद ढिकाला भी आज इवनिंग सफारी करेंगे। अब ये देखना है कि हमें गाइड मिलेगा गैरल से या नहीं मिलेगा। आ, चलो
गैरल में गाइड मिलेगा, चश्मे वाला एक लड़का है।
अच्छा एक ही तो है ना, तो हम तो वैसे भी लेट हो जाएंगे, तो हम थोड़ा लेट चलेंगे तो शायद हमें ना मिले।
हाँ हाँ।
और भाई देखो इस तरह के रपटे बहुत हैं यहाँ पे, मानसून में बहुत खतरनाक हैं, गाड़ियाँ बह जाती हैं।
हाँ।
और आप थोड़ा सा अंधेरे में आओगे तो यहीं पे आपको सांभर डियर और हिरन और
एक बार ना मुझे इस मजार है यहाँ पे, यहाँ पे यहाँ पे लेपर्ड दिखा था।
अच्छा यहाँ पे कोई मज़ा आ रहे हैं। अच्छा तो शेखावत भाई बोल रहे हैं यहाँ पे एक मज़ा आ रहा है, वहाँ पे लेपर्ड दिखाता है इनको। और
ये बात है टू थाउजेंड सेवन एटीन की।
दो हज़ार अट्ठारह में।
हाँ, रात के टाइम हम इस रोड पे घूम रहे थे, तो वहाँ पे पहले तो हमें स्पॉटेड डियर दिखे, और फिर जब दोबारा चक्कर मार के वापस आए तो वहाँ पे हमें, हाँ रात के साढ़े ग्यारह बजे थे।
चलो अच्छा अच्छा रात हो रही थी उस टाइम। भाई ये बातें बहुत, मतलब आपको आ, हो सकता है ये लग रहा हो कि कहीं बना तो नहीं रहे, लेकिन मैं बता रहा हूँ we are in Corbett. ये बहुत नॉर्मल है, यहाँ पे दिख जाता है। ये वाली मज़ा आ रहा है भाई, बहुत बड़ी मज़ा आ रहा है।
इस पे उधर जहाँ पे वो ग्रीन ग्रीन सा पड़ा है उधर।
अभी मैं आपको वो वाला वो वाली जगह भी दिखाऊंगा जहाँ पे मैन ईटर टाइगर ने एक लड़के को घसीट घसीट के मारा था। तो भाई अब अभी तक फॉरेस्ट चल रहा था, अभी एक छोटा सा पोर्शन आ गया, इसको बोलते हैं ढिकोली। सबसे ज़्यादा रिजॉर्ट है यहाँ पे। और इसके पीछे कोसी नदी है, लेफ्ट में जंगल है, यहीं पे ताज भी है और बाकी सारे आमा वगैरह सब बहुत सारे रिजॉर्ट हैं। पहले यहाँ हाथी खड़े होते थे, हाथी की वो होती थी, बैन कर दिया, तो अभी ऊँट खड़े कर रखे हैं, ऊँट पे सफारी होती है। तो बने रहिए भाई, बहुत ज़बरदस्त कंटेंट आने वाला है कॉर्बेट नेशनल पार्क का। माइलस्टोन रिजॉर्ट। और भाई मैं आपको बता दूं, अगर आप कभी आपको सस्ते में रुकना हो ना, पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये में, तो ये है रिजॉर्ट। बाकी रिजॉर्ट पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये के रूम है, इसमें पंद्रह सौ दो हज़ार में मिल जाएगा। देखिए ऑलमोस्ट सवा ग्यारह हो रहे हैं और हमने भाई एक बाग में, अरे वो खुल रही है, गेट खुल रहा है भाई, लॉक करना।
तो भाई ये तीन बैग मैंने निकाल लिए, इस बार तीन बैग के साथ आया हूँ। बाकी भैया से सौ रुपये पर डे के हिसाब से बात कर ली है। यहाँ बाग में पार्क कर दिए, तीन दिन बाद आएंगे, कार को पिक कर लेंगे। चलो चलते हैं, वेट कर रहे हैं, बस थोड़ी देर में आने वाले होंगे। और भाई यहाँ पे कार पार्क करी थी, भैया पाँच सौ रुपये मांग रहे थे, तो इसलिए हम हमने सोचा तीन सौ रुपये लेंगे तीन दिन के, पर पाँच सौ मांग रहे हैं, तो इसलिए हम यहाँ से भी आगे जा रहे हैं। जिनके यहाँ से पैक पराठे पैक कराए हैं भरतियार अंकल के यहाँ से, वो बोल रहे हैं कि मेरे यहाँ पर पार्क कर दो फ्री में, घर पे जगह है, तो अभी उधर ही चलते हैं। अभी हम फिलहाल मुस्तैज कैफ़े के पास हैं। तो ठीक है, अथर भाई हैं और शैलेश जी हैं और सर भी साथ में हैं। हम तीन जने हो गए हैं, पूरी टीम है, ये महाराष्ट्र से आए हैं और दो जने हम हैं ही, और ये मनु आ, कनु कनु मौर्या। तो कनु मौर्या जी हमारे ड्राइवर हैं जो कि हमारे साथ तीन दिन रहेंगे, तो मज़ा आने वाला है। फिलहाल हम ढिकोली में खड़े हैं। बस यहाँ से यहाँ से कितनी दूर होगा गेट? धनगढ़ी
यहाँ से ऐसे बैठेगा पाँच छः किलोमीटर।
पाँच छः किलोमीटर है। अच्छा चलो बहुत बढ़िया। और एक चीज़ बताओ, अभी लास्ट टाइम कब गए थे ढिकाला?
ढिकाला अभी मैं काफ़ी टाइम हो गया सर।
काफ़ी, तो अंदर की क्या खबर है? खबर तो पता चल रही होगी, कहाँ पे दिख रही साइटिंग?
सर जैसे पिछले बार थी उतनी साइटिंग नहीं है, लेकिन फिर भी दिख रहा है टाइगर, क्योंकि अब ऐसा है माँ से बिछड़ गए ना, अलग अलग हो गया।
हाँ अच्छा दिख रहा है, हाँ अलग अलग हो गए, मतलब जहाँ दिख रहा है तो ग्रास लैंड में ही दिख रहा है।
हाँ, ग्रासलैंड में ही दिखे,
अब बोल रहे हैं पार वाली नहीं दिख पा रही है <laughs> कम।
कार वाली तो एक साल से नहीं दिख रही।
पार वाली भी वो भी ग्रासलैंड में आ जाती है।
चलो ठीक है, वैसे ग्रास लैंड में डिफिकल्ट होता है टाइगर को देखना, डिफिकल्ट होता है। चलो अब देखेंगे कि कितनी बड़ी घास है। चलो ठीक है भाई, स्टार्ट करते हैं यहाँ से, चलते हैं मेन गेट पे। डॉक्यूमेंट हमारे पास है, चेकिंग होगी, फिर उसको पार करके अंदर चलते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम अभी फ़िलहाल हम पीछे तीन बैठ जाते हैं, यहाँ पे दो बैठ जाते हैं। यहाँ पे दो गाय भी आ चुकी हैं। सबसे पहली wild life, actually domestic life दिखी है, वाइल्ड लाइफ नहीं। गौ माता आई है, चलो गौ माता आशीर्वाद दे दो, टाइगर भी दिखे। और हम ये आशीर्वाद देते हैं टाइगर कभी जंगल से बाहर ना आए। तो ठीक है, यहाँ से पाँच किलोमीटर दूर dhangarhi gate है, गर्जिया टेम्पल यहाँ से राइट। ये कौन लोग हैं जो सफारी करके ये एग्जिट कर रहे हैं ना ढिकाला से? ओके, सो ये ढिकाला से एग्जिट कर रहे हैं। इनकी बदकिस्मती जो कि हमारी ग्यारह तारीख को होगी। <laughs> हम बहुत इमोशनल हो जाएंगे बाहर आते हुए, अच्छा नहीं लगता ना बाहर आने में, ऐसा मन करता है कि वहीं रहते रहे। पैरट, दो पैरट है वहाँ पे, बहुत प्यारे जोड़ा था। इंडिया में सबसे खूंखार तरीके से अगर टाइगर ने किसी को मारा है हिस्ट्री में तो वो ये जगह है। ये देखो कैंटर सफारी, इसमें चौबीस लोग बैठते हैं, ये सिर्फ जाती है रुकती नहीं है। तो यहाँ पर जो टाइगर ने मारा ना, उसका किसी का हाथ मिल रहा, किसी का पैर मिल रहा। अभी हुआ क्या कि दो बाइकर जा रहे थे, एक को पीछे से झपटा ऐसे आया, वो गिरा तो अगला बाइकर ना भाग गया। जब तक उसने फॉरेस्ट वालों को बताया, वापस आए तो बॉडी गायब। अब ये नहीं पता कि इधर इधर सर्च ऑपरेशन चालू। तो अतर भाई लाइफ में पहली बार सफारी कर रहे हैं और वह भी वर्ल्ड बेस्ट <laughs> मतलब इंडिया बेस्ट, मतलब ढिकाला जा रहे हैं डायरेक्ट। सावधान बाघ प्रभावित क्षेत्र पूरा ये था वो जगह मैन ईटर वाला। रपटा है ये कोई भाई, ये नया पुल बन रहा है, यहाँ पे मारे थे वो लड़के।
भाई सीनरी देखो और पीस महसूस करो। आ गया भाई dhangarhi gate. कुछ लोगों ने यहाँ भी पार्किंग की हुई है, तो पहुंच गए हैं dhangarhi gate. कुछ गाड़ियां खड़ी हैं यहाँ पे। चलो।